Welcome parents. दोस्तों, कई बार हम लोग क्या देखते हैं कि आप बताते हैं कि बच्चे का माथा गर्म हो रहा है या उसकी हथेलियां गर्म हो रही हैं, पगथलियां गर्म हो रही हैं, और आप ऐसी स्थिति में तुरंत बच्चे को बुखार की दवाई उसे पिला देते हैं। तो देखिए, यहाँ पर कुछ गलती है जो आप लोग कर रहे हैं। ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ ये उसी चीज़ से रिलेटेड है कि आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि कितना डिग्री जब बच्चे का टेम्परेचर आ जाए तब हम उसे बुखार मानेंगे और तब हम उसे बुखार की दवाई देंगे। ऐसा नहीं है कि माथा गर्म हो रहा है या हथेलियां गर्म हो रही हैं, पगथलियां गर्म हो रही हैं, आप तुरंत दवाई पिला दें। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यदि आप किसी एबनॉर्मल चीज़ को पकड़ना चाह रहे हैं कि हाँ बुखार आ गया है, तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि नॉर्मल क्या है। तो ऐसी स्थिति में जैसे हर बच्चा यूनिक होता है, उसी तरह से बच्चे का टेम्परेचर भी वेरिएट कर सकता है। ये नॉर्मल टेम्परेचर 97 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर 100 डिग्री के बीच हो सकता है। तो अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपके बच्चे का नॉर्मल टेम्परेचर कितना है? तो आपके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पर है कि हमें Thermometer हमारे घर में होना चाहिए, हमें Thermometer का यूज करना आना चाहिए, इसको सही ढंग से कैसे यूज करते हैं ये सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। जब आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है, नॉर्मल है, तो ऐसी स्थिति में आप 4-5 बार या 4-5 दिन तक दिन में 2 बार उसकी Thermometer से रीडिंग लें। ये 2 बार कौन से हैं? एक बार तो आप सुबह जब बच्चा सो कर के उठ रहा है उस समय, तो एक तो मॉर्निंग आवर्स में, और दूसरा जब बच्चा आपका लेट आफ्टरनून में, मतलब शाम के टाइम या दोपहर में जब सो कर के उठता है उस समय। तो ऐसे 2 टाइम पर आप बच्चे की उसके टेम्परेचर की रीडिंग लेनी है। वो कैसे लेनी है वो मैं भी बताऊंगा। तो आप जब ऐसे 4-5 दिन करेंगे तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि ये जो टेम्परेचर है ये मेरे बच्चे का एक नॉर्मल टेम्परेचर है। अब ऐसी स्थिति में कभी आपका बच्चा सडनली बीमार लगता है, गर्म लग रहा है तेज, और फिर आप टेम्परेचर लेंगे तो आप उसे कंपेयर कर सकते हैं कि हाँ मेरे बच्चे का जो नॉर्मल टेम्परेचर था उससे ये बढ़ करके, उससे रेज होकर के यहाँ तक आ गया। तो मैं अब आपको बताऊंगा कि ये जो छोटी सी चीज़ है, प्लीज़ इसे घर में रखिए, इसके बहुत बड़े-बड़े उपयोग हैं और इसको कैसे यूज करना है ये मैं बताऊंगा आपको। तो Thermometer जो हैं ये कई अलग-अलग तरह के भी आते हैं। आपको पता होगा कि पहले के टाइम के टाइम पर वो कांच वाला जो मरकरी का आया करता था, तो आजकल यूजुअली वो अब चलन में है नहीं, तो उसे यूज करना भी नहीं है। कुछ ऐसे Thermometer जो हम देख रहे हैं आजकल गन वाले, कोरोना के टाइम पर बहुत चल रहे हैं, वो उस, आपके फोरहेड के ऊपर उसे लगाया जाता है, बीम से टेम्परेचर डिटेक्ट करता है, थोड़ा कॉस्टली आता है, बट मैं जो प्रेफर करूँगा, मेरा जो सजेशन है वो ये digital thermometer के लिए। इसे आसानी से चेक किया जा सकता है। और जो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनमें याद रखिएगा इसे एक्सिला में लगाना है, और जो 5 साल से बड़े हैं बच्चे वहाँ पर आप जीभ के नीचे लगा करके भी टेम्परेचर डिटेक्ट कर सकते हैं।
एक बड़ा मेथड होता है जो छोटे बच्चों के अंदर रेक्टल टेम्परेचर के लिए लिया जाता है। तो जो पोटी का जो रास्ता होता है वहाँ पर Thermometer को लगा करके टेम्परेचर लिया जाता है, लेकिन वो थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट करता है, इनकन्वीनियंट मेथड है। तो बेस्ट मेथड जो है, जो बेस्ट प्लेस है जहाँ पर हमें इसको यूज करना है, वो है आपके पास में एक्सिला का। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे स्टार्टिंग से हमें कैसे यूज करना है और कैसे इसके जो बटन है इनको ऑपरेट करना है। तो दोस्तों ये एक digital thermometer है और इसके कुछ पार्ट्स हैं। देखिए जो आगे वाला पार्ट है, जो ये वाला पार्ट है, इसको हम सेंसर बोलते हैं और ये इसकी स्क्रीन है और ये इसका बटन है। आप जब इसे बच्चे के लगाने से पहले हम इसे स्टार्टिंग कैसे करने की इस बटन को प्रेस करते हैं, एक बार धीरे से इसे प्रेस किया, इसमें दो तीन रीडिंग आएंगी। पहले की रीडिंग आती है, फिर नॉर्मल रीडिंग और उसके बाद ये लो लिखा हुआ आता है और लो लिखे के साथ में यहाँ पर आप देखेंगे कि एफ ब्लिंक कर रहा है, झप झप कर रहा है। तो जब इस तरह की स्क्रीन में चीज़ आ जाए कि एफ ब्लिंक कर रहा है, उस समय इस पार्ट को, जो सेंसर पार्ट है, इसे बच्चे की कांख में या उसके आर्म पिट के अंदर बहुत अच्छे से लगा दें और तीन से चार मिनट तक इसे वहाँ दबा करके रखें। तीन से चार मिनट के बाद में आप देखेंगे कि इसमें एक साउंड आएगा, बीप की आवाज़ आएगी और जैसे ही वो बीप की आवाज़ आए तब आप इसे वहाँ से हटा लें और यहाँ पर रीडिंग आएंगी, उस रीडिंग के ऊपर नोट करें कि वो रीडिंग कितनी आ रही है। यदि वो रीडिंग सौ डिग्री या सौ डिग्री के ऊपर आती है तो ऐसी स्थिति में अपने बच्चे को पैरासीटामोल की दवाई दे दें। उसकी कितनी मात्रा देनी है वो आपके pediatrician जो हैं वो आपको बताएंगे। तो दवाई बच्चे को दे करके और अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखा लें। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये एफ दिखा रहा है, इसका मतलब है कि ये टेम्परेचर फ़ॉरेनहाइट के अंदर नाप रहा है। हम इसे सेल्सियस में भी ले सकते हैं। उसके लिए क्या करना है, मैं इसे एक बार बंद करता हूँ। अब ये बंद हो गया है। अब जब मैं इसे ओपन करूँगा, स्टार्ट करूँगा, तो मैं इसे लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा। जैसे ही मैं इसे थोड़ी लंबा दबा के रखूँगा तो इसकी चेंज हो जाएगा, वो फ़ॉरेनहाइट से सेल्सियस में आ जाएगा। ये देखिए अब ये सेल्सियस में मेजर कर रहा है, आप देख रहे हैं थर्टी सेवन आ गया था। मैं इसे एक बार फिर से बंद करता हूँ। अब एक बार फिर से लॉन्ग प्रेस करता हूँ। अब, अब लॉन्ग प्रेस करता हूँ मैं इसे। अब देखें तो आप देख रहे हैं कि ये वापस से फ़ॉरेनहाइट के अंदर आ गया है, पहले सेल्सियस में था। तो आप लॉन्ग प्रेस करके इसे ओपन करेंगे तो ये अपना सेल्सियस या फ़ॉरेनहाइट के आप अपने अनुसार इसे चेंज कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि जो इसका सेंसर पार्ट है, सेंसर पार्ट को कांख में लगाना है, या अगर बड़ा बच्चा है जैसा मैंने बताया पाँच साल से ऊपर, तो जीभ के नीचे भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये है आपका digital thermometer. तो दोस्तों यहाँ पर एक जो बड़ी गलती हमसे हो जाती है वो क्या रहता है कि ये जो सेंसर पार्ट है यहाँ वाला, इसे हम बच्चे के कांख में अच्छे से नहीं लगा पाते हैं। वो आपने लिया और ऐसे लगा दिया, ध्यान रखिएगा कपड़े के अंदर से लगाना है, मैं तो बाहर से शो कर रहा हूँ। तो वो ऐसे लगा करके इस तरीके से रख देते हैं Thermometer को, तो ये प्रॉपर रीडिंग डिटेक्ट नहीं कर पाता है। आप इसको ऑन करके और बिल्कुल आर्म पिट के अंदर अच्छे से लगाएं और Thermometer को ऐसे रखें, और जब इसमें से बीप का साउंड आ जाए तब आप इसे हटा लीजिए और फिर इसको देखिए कि कितनी रीडिंग आ रही है। तो ये Thermometer एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको प्रॉपर पता हो कि हाँ बच्चे को बुखार है या नहीं है तो इसका ज़रूर यूज करें। और मेरा जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें मैं बुखार के टाइम अपने को क्या-क्या सावधानियां रखनी है, कब बहुत ज़्यादा चिंता रखनी है, कब कम रखनी है, उन सब चीज़ों के बारे में मैं आपसे बात करूंगा। तो मेरा नेक्स्ट वीडियो फीवर पर ही रहेगा और ज़रूरी सावधानियां।